तो हाई फ्रेंड्स नमस्कार किसान भाईयों कैसे आप लोग आज मैं आपको कुछ खास चीज दिखाने वाला हूँ मैं अपने पॉलिट्रिफ फार्म के बगल में इस चीज का खेती किया हूँ आप भी कर सकते हैं और इससे भी काफी अच्छा लाव लिया जा सकता है मैं आपको बता देता हूँ इसे जो है वो प्रोफेशनल तरीके से भी किया जा सकता है और इससे काफी कम मेहनत में इसमें समझ लिए तो एक बार लगाने के बाद में कोई भी मेहनत नहीं करनी है और इसके काफी अच्छी खासी रेट भी आपको प्राप्त हो जाती है एक पौधा से लगवग आप 5 केजी तक जो है वो एक साल में पौड़क्ट ले सकते हैं इसके नाम अगर आपको नहीं पता चली मैं आपको एक और पहले पौधा दिखा देता हूं बारिकी से समझ यह हर एक डिटेल में आपको इस वीडियो में देने वाला हूं और आप कमेंट बॉक्स में अभी कर सकते हैं कि यह किस चीज का पौधा है ठीक है थोड़ा से वियर्ड टाप का यह पौधा है इसकी कम से कम जो है वो जमीन से निकलने में इससे 10 दिन हुए है और 10 दिन में यह इतना बड़ा हो गया है सुरुवाती में यह काफी बड़ा होता है मैं आपको अपडेट देते रहूंगा से 15 दिन बाद में आपको इस तरह के इतने बड़े तक पैद रही है और इसकी नाम आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते है आप किसान बाई है तो आपको पता होना चाहिए वैसे मैं बताता हूँ, अलग-अलग जगा पे, अलग-अलग नाम से इसे जाना जाता है, कहीं पे इसे all कहता है, चली मैं आपको दिखा देता हूँ, कैसा दिखता है, यह इस तरह का दिखता है, इसे भी लगाना है, ठीक है, लगाने का भी सही तरीका, इसी वडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, इसे all कहा जाता है, इंगलिस में elephant foot कहा जाता है, चुकि कुछ हद तक यह हाथी के pair type का दिखता है, तो इसे elephant foot भी कहा जाता है, सूरन बहुत जगा पी से कहा जाता है, इसे जमीकंद भी बहुत से लोग कहते हैं, चुकि यह जमीन के नीचे होता है चली मैं आपको बताता हूँ, इसे लगाने का सही तरीका क्या है, सबसे पहले तो आपको गढ़ा खोदना होगा, गढ़े की अगर dimension की बात करें, तो आपको जो है वो, डेर फीट चौरा, और एक से डेर फीट गढ़ा जो है वो, खोदना होगा, और उसमें अच्छे तरीक के जी का होगा, ये तीन सार तीन के जी का होगा, मैं आपको बता है, तो और इसका पाट था, यहां हमने काट के इसे लगाया बे, छोटा छोटा जो है वो टुकरा, आप बो सकते हैं, अपने खेत में, यहां काटा हुआ है, आप देख रहे ये आधा है, ठीक है, इधर से भ होनी चाहिए, एक से डेर के जी, बड़ा टुकरा आपको जमीन के अंदर गार देना है, और ये देखिए, यहां पर देखेंगे, तो ये एक निकल रहा है, ठीक है, इससे आपको निकलता हुआ, दिख जाएगा कि पौधा इससे निकल रहा है, उसको हम लोग बीच मे काट देंगे, एक इधर आँक होना चाहिए, इससे हम लोग आँक भी बोलते हैं, ये यहां देखेंगे निकल रहा है, ठीक है, तो इस तरह से जो है वो ये निकलता है, और यहां से पौधा निकलेगा, और भी कहीं कहीं खो जाएगे, तो और भी जगा निकल रहा होगा, तो बस साथ से आठ महीने तक आपको वेट करना है। साथ से आठ महीने मैं ये हमारा पूरी तरीके से त्यार हो जाएगा और ये डेर के जी हमने लगाया था अच्छे से अगर देखबाल करते हैं वैसे तो इसकी कोई देखबाल करने की जरूरत नहीं होती है इसको पानी फटाने की जरूरत नहीं होती है शुरुवात के दिनों में जब तक ये हमारा जितना बड़ा पौधा मैंने दिखाया ये अगर इस तरह का पौधा हो गया तो अब इसे जो है वो देखबाल की कोई जरूरत नहीं है अब इसे जो है वो इसको अपने हाल पे छोड़ देना है ये साथ से आठ महीने के बाद में अपने आप जो बाहर का ये पत्ता बगरा है वो सब बिल्कुल सूख जाएंगे और हम लोग को समझ में आ जायागा कि इसको जो है वो अब जमीन से निकाल लेनी चाहिए और जैसे ही ये सूखता है उसको जमीन से निकाल लेना चाहिए अगर नहीं निकालते हैं फिर भी कोई दिकत नहीं है अगले साल ये अपने आप जमीन से आ जायागा उपर और फिर वो जो है वो फिर से और बड़ा फल आपको मिल सकता है वैसे तो ये सब्जी है इसकी सब्जी बनती है आप अगर गाव से बिलोंग करते हैं अगर कोई दिक्कत है या फिर आप बड़े पैमाने पे इसकी खेती कैसे करें तो आप वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं दोस्त फिर मिलते हैं तब तक लिए नमस्कार जय हिंद जय जय जमान जय किसान धन्नवाद दोस्तों